प्राम आज के यूट्यूब चैनल में आप तो भी लोगों का त्वागत है आज का हमारा टापिक है कलकेरिया ग्रूप में कौन ते द्वाणया बायोक्रेमिक की तरह जो यूज होती है इनकी बारे में थोड़ा ता बेसकतन करूंगा सबसे पहले जो बेटिसिंग आती है वो आती है कलकेरिया फ्लोप देखिए कलकेरिया फ्लोप इस दवागत इच्छी काम करती है यह दवा का में डूल होता है फिराओं में वेंज में रुदिर के संचे के कारण सिराओं का फूलना वेकोज वेंज का हो जाना उसमें फोड़े हो जाना हड़ियों में दर्द होना पीट के निचले हिस्तों में दर्द होना पीट के बैक पेन में दर्द होना कहीं पर भी पत्थर के समान कोई गाठ हो जाती है सूजन हो जाती है फिस्ट हो जाती है वहां पेकल के रिया फ्लूर का बहुत अच्छा रूल होता है गरवास में भी स्कायोच करते हैं गुधा में फटर होना हिसर होता है अ्पा तोचा जाती है को सब्सें बोग सब्सी मेरिसिंश जो आती है कल्केरिया फ्लोर बहुत kidneys बिस गोड़ लोग में होता है कि कैल्सियम के साथ फास्पूरस मिला होना यह हमारा इसकी उप्योगता क्या होती है खून की कमी को बढ़ाती है हट्टियों के दोस्पूरों विकास को बढ़ाती है हट्टियों में कोई विकास नहीं हो पाता है तो विकास को बढ़ाती है दात निकलने में चोड़े बच्चों को दाथ नहीं निकलते हैं तो उसमें ये बहुत लापकारी होती है चलने में देरी होती है बच्चों को चलने में नहीं चल पाते हैं देरी से डिले होता है उनका तभी कलकेरिया फास दे सकते हैं जोडों में दर्द होता है रात्री में रात्री में अगर उनको दि दिक्त होती है तब दिक्कत आप इनको कलकेयाब FAST दे सकते हैं ङर्याया में दियर्यों के सर में दर्द हों है एकजर्ष घ् सकते हैं लीकुरिया में महासिया टांसिल्स में भी आप कलकेया FAST दे सकते हैं 66 में कलकेरिया ग्रुट की बायो केमिक साल्ट में तीसरे नंबर पर आती है कलकेरिया से यह भी दवा बहुत ही अच्छी होती के साथ में कैल्सिंट के साथ में माद निकलने लगता है नाग हो तेजिए बैने लगती है पुरakahोम हो जाते हैं टिर्य वजाता है तो उकक डिया ग्रूपि यह टीन दुपार्य आप डिस्का靉ति हैं बहुत ही अच्छी होती हैं आप निस बारी-बारी से आप इंको ले सकते हैं और तीनों दवाईयों का आप अच्छी तरह सेवन करें क्रिण केल्केरिया पर्स के रिया फोर कि अगर आपको अच्छा लगा है इसको लाइक कर दें सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें इस तो इसे टाइम पे जब भी हम कोई हों पर इसे रिलेटेड कोई वीडियो बनाएं तो आपको मिलता रहें नमस्कार